हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Gender Stereotyping के बारे में, जो कि Gender School and Society का टॉपिक है। Now Gender Stereotyping actually होता क्या है? बेसिकली ये होता है असाइनमेंट ऑफ सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स और attributes to individual based on their Gender. यानी आपने किसी को भी, ठीक है, आपने कुछ सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर एट्रीब्यूट्स बोल दिए, मतलब दे दिए इंडिविजुअल को उनके Gender के बेसिस पे। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ, बहुत कॉमन एक स्टीरियोटाइप होता है, अ, जिसमें क्या होता है ना, ऐसे बोलते हैं कि पिंक कलर जो है लड़कियों का होता है, ब्लू कलर बॉयज का होता है ना। ऐसा कहीं साइंस में, बायोलॉजी में कहीं लिखा नहीं है, बट ऑलरेडी लोगों को ऐसा लगता है। That means कि उन्होंने जस्ट because वो फीमेल है और वो मेल है, उसके बेसिस पे उनको सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स और एट्रीब्यूट दे दिए, ठीक है। ये जो स्टीरियोटाइप्स होते हैं ना, ये बेस्ड होते हैं सोशल नॉर्म्स पे, society के नॉर्म्स पे कि society क्या सोचती है, society की क्या एक्सपेक्टेशन है। ऐसे बोलते हैं ना, पिंक कलर गर्ल्स का होता है तो उन्हें पिंक चीज़ें पसंद आती है, ब्लू कलर बॉयज़ का होता है, बल्कि इसे वाइस वर्सा हो सकता है। या फिर लड़कियां बहुत कमज़ोर होती हैं, लड़के रोते नहीं हैं, तो लड़के क्यों नहीं रो सकते? भाई रो सकते हैं, लड़कियां कमज़ोर क्यों होती है? तो ये सारी वो नॉर्म्स या एक्सपेक्टेशंस हैं जो society ने अपने आप ही दे दी Gender को, मतलब according to the roles. And इसको हम लोग बहुत सारे मीडियम से रीइंफोर्स कर सकते हैं, जैसे कि मीडिया, कल्चर, एजुकेशन। मतलब इन सब चीज़ों के थ्रू बार बार बोल के दिखा के उस चीज़ को लोगों के अंदर ऑलरेडी लोगों ने डाल दिया है। Now examples क्या होंगे फीमेल Gender Stereotyping के? Womens are expected to be nurturing and caring, यानी वुमेन से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो नर्चरिंग होंगी, वो बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगी औरों का, आसपास का। वो you know mother figure types imagine करते हैं कि वो बहुत ध्यान रखेंगी, खाना बनाएंगी एंड एवरीथिंग। वुमेन के लिए बोला जाता है कि they are suppose to be home maker, लेकिन ऐसा कहीं कोई रूल बुक में तो नहीं लिखा हुआ है ना। उन्हें बोला है कि जो वुमेन है उनको फैशन में इंटरेस्ट है, ब्यूटी में इंटरेस्ट है, and that is feminine side होती है उनकी, बट ऐसा कुछ नहीं है, कोई लड़का है उसको भी मेकअप पसंद हो सकता है, it's not a big deal nowadays. Womens are often portrayed as passive and submissive in media and advertising, कि कमज़ोर हैं, मेल स्ट्रॉन्ग दिखा दे जाते हैं और फीमेल को बहुत ही वीक दिखाया जाता है। सो ये कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स हैं फीमेल, फीमेल Gender Stereotyping के। फिर आ जाते हैं मेल Gender Stereotyping पे। मेन को बोलते हैं कि you are, you know, you should be tough, तुम्हें थोड़ा टफ रहना होगा, आप लोगों को कमज़ोर नहीं होना है, आपको अपने इमोशंस नहीं दिखाने हैं, रो के नहीं दिखाना है। मेंस को बोला जाता है आप प्राइमरी ब्रेड विनर्स हो, यानी you are going to earn, आप पैसा कमाओगे, आप करोगे हर चीज़। एंड मेड, मेन को ही दिखाया जाता है स्पोर्ट्स कार्स में, इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट, लेकिन फीमेल को इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं। Men are often portrayed as aggressive, men को बोलते हैं कि भाई आप एग्रेसिव हो, आप बहुत ज़्यादा, मतलब बोलते क्या है, ये हो जाता है ना कि वो जैसा दिखाया जाता है कि वो गुस्से वाले हैं एंड डोमिनेंट हैं, लेकिन फीमेल बहुत ही ज़्यादा डर के रह रही हैं, वो इतना गुस्से वाले नहीं हैं, तो ये सब चीज़ें दिखाते रहते हैं। Now negative effect of Gender Stereotyping, तो बेसिकली क्या क्या नेगेटिव इफेक्ट होता है। आपने एक मेल और फीमेल को उनके सेक्स के अकॉर्डिंग कि वो मेल है या फीमेल है, आपने कुछ सर्टेन society में ऐसे नॉर्म्स और एक्सपेक्टेशन उन पे थोप दिए और फिर उसका क्या नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है, लिमिट्स अपॉर्चुनिटी। तो ये ना दिमाग में लोगों की सेट हो जाती है चीज़ें। तो अगर आप बोलोगे कि किसी बहुत ही बड़ी फैक्ट्री में जहाँ पे बहुत मैस्कुलिन वर्क करना है, वहाँ पे फीमेल को बोलते हैं कि नहीं आप क्या करोगे, आप तो ऑफिस वर्क कर लो, ये सब चीज़ें मत करो, क्या पता किसी का इंटरेस्ट हो। तो इसकी वजह से वो कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिस कर देती हैं, उनको कई सर्टेन करियर्स you know लेने से मना करते हैं। जैसे आप बहुत कम देखते होंगे कि ड्राइवर्स में फीमेल ड्राइविंग कर रही हैं, मोस्टली जेंट्स होते हैं। अब ऑल्दो ये चेंज हो रहा है, बट सर्टेन करियर्स उन्होंने क्यों लिए, क्योंकि उनको, ठीक है, जो भी उन्होंने जिस रीज़न से लिए, बट पॉइंट यहाँ पर ये है कि इस एक Gender Stereotyping की वजह से कि चलाएँगे गाड़ी तो मेल चलाते हैं, या फिर आ, आपका जो स्कूटर है वो आज तक, सॉरी स्कूटर कह रही हूँ, ऑटो मेल चला रहे हैं, तो ये सब चीज़ें ना बहुत कॉमन है। तो इस वजह से आपको बहुत ज़्यादा केसेस दिखेंगे नहीं इन सब चीज़ों के, ठीक है। ये Gender Stereotyping का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। अभी this can lead to missed opportunities for personal growth. इससे आप देख सकते हो कि बहुत सारी पर्सनल ग्रोथ की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मिस हो जाती हैं। करियर एडवांसमेंट, कहीं पे अगर मौका मिले अपने करियर में तरक्की करने का, वो मिस हो जाता है। society की प्रोग्रेस, ये सब चीज़ें मिस हो जाती हैं। देन आता है रीइंफोर्स इनइक्वालिटी। Gender Stereotyping क्या करता है, एक आइडिया डालता है कि एक Gender दूसरे से सुपीरियर है। तो अगर आप किसी से पूछोगे तो बोलेंगे हाँ मेल सुपीरियर है, society ऐसी है कि मेल की बातें माननी पड़ेंगी, मेल के लिए खाना बनाना पड़ेगा और उनके लिए you know we have to be ready, और फीमेल यहाँ पे थोड़ा सा you know inferior है। मैं नहीं बोल रही हूँ, ये society के नॉर्म्स एंड एक जिसे इसे बोल रही हूँ, यही Gender Stereotyping है। तो इसमें क्या हो गया ना, और कई जगह पे हो सकता है, मतलब अलग अलग जगह पे अलग अलग केसेस देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव देखने को मिलता है, अनइक्वल ट्रीटमेंट देखने को मिलता है। तो ये इतना ज़्यादा प्रिवेलेंट हो गया है कि अगर कोई फीमेल तरक्की करती है तो वो बोल देते हैं अरे ये तो ऐसी ही तरक्की कर ली इसने, तो ये तो कुछ करती नहीं थी, और कई बार मतलब उल्टा हो जाता है। तो बेसिकली ये सब क्यों हो रहा है, कोई मेहनत कर भी रहा है तो उसको वो क्रेडिट कई बार नहीं मिलता, because ये Gender Stereotyping ने एक नेगेटिव माहौल क्रिएट कर दिया है, ठीक है। लोगों की सेल्फ एस्टीम लो हो जाती है, Gender Stereotyping से सेल्फ एस्टीम लो होने के चांसेस रहते हैं, और इससे क्या होता है ना, ट्रेडिशनल रोल्स और एक्सपेक्टेशन जो है वो सब चीज़ें समझ नहीं आती है। Gender Stereotyping से सेल्फ एस्टीम इंडिविजुअल की कम हो जाती है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उनको इससे सेल्फ डाउट वाली फीलिंग आती है कि शायद हम सही नहीं कर रहे हैं, शायद हम इस चीज़ के लिए इनफ नहीं है, हम कंप्लीट काम ढंग से नहीं कर पा रहे हैं, तो वो इनएडिक्वेसी, सेल्फ डाउट, ये सब फीलिंग्स आती रहती हैं। देन ये बहुत ज़्यादा नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है मेंटल हेल्थ को, ठीक है। Gender Stereotyping क्या करता है, मेंटल हेल्थ इश्यूज क्रिएट कर सकता है, जैसे कि डिप्रेशन, एनजाइटी एंड स्ट्रेस, ठीक है। ये सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं जब हम बात करते हैं मेंटल हेल्थ की। Plus this is particularly true for individual who face discrimination and bias due to their gender identity और एक्सप्रेशन। यानी कि मेंटल हेल्थ का जो ये नेगेटिव, मतलब मेंटल हेल्थ पे जो नेगेटिव इम्पैक्ट है ये काफ़ी हद तक देखने को मिलता है इंडिविजुअल्स में जिनको Gender आइडेंटिटी या एक्सप्रेशन की वजह से you know negative influence देखने को मिलता है। जैसे बहुत बेसिक एग्जाम्पल देती हूँ। फीमेल्स हैं, ठीक है, जो फीमेल्स हैं उनको बोलते हैं कि आप ऑफिस जाओगे तो ठीक है जाओ, लेकिन घर आके खाना आप ही का काम है बनाना। सेम चीज़ मेल भी कर रही है, सेम चीज़ फीमेल भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो रोल फीमेल के हिस्से में आ गया। तो आप सारी एक्सपेक्टेशन एक पर्टिकुलर सेक्शन से, और मैं ये सेम चीज़ मेल के लिए भी बोलूँगी। मेल से बोला जाता है कि भाई तुम घर में नहीं बैठ सकते, तुम्हें अर्न करना ही करना है। एक फीमेल घर पे बैठती तो इट इज़ फाइन, बट अगर एक मेल घर में बैठता है तो it is not fine, it is not acceptable in the society. Why? ऐसा नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें दोनों के लिए सेम ट्रीटमेंट की बात करता है, ठीक है, दोनों को सेम ट्रीटमेंट होना चाहिए। ये Gender Stereotypings जो हैं इनको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज हम लोग जहाँ से शुरू हुए थे वहीं पे अटके रह जाएंगे। देन इससे रिलेशनशिप बिल्डिंग पे असर देखने को मिलता है। Gender stereotyping can create barriers to building meaningful relationship between people of different gender. यानी मेल और फीमेल के बीच में दोस्ती या फिर वो अगर एक रिलेशनशिप बिल्ड हो रहे हैं तो इससे क्या होता है ना, कई बार आपसी भेदभाव, मनमुटाव ये सब देखने को मिलते हैं। एक ऑफिस में मैंने बताया ना, एक स्टीरियोटाइप बन गया है कि फीमेल तो बड़ी नाजुक होती है, काम वाम इतना नहीं करती और मेल तो सारा काम करते हैं। एक स्टीरियोटाइप बन गया, I am just telling you as an example. तो वो जो मेहनत कर भी रहे होंगे ना, उनको क्रेडिट मिलेगा ही नहीं, तो फिर जो आसपास के लोग होंगे उनको लगता है कि अरे ये तो कभी ना मेहनत करे इतना अच्छा कर लेते हैं। तो बेसिकली ये सब ऐसा नहीं है कि ये हमारी गलती है, ये आज की जनरेशन की गलती है, बट कहीं ना कहीं it is so deeply rooted in our whole society कि हमें ये चीज़ें नॉर्मल लगती हैं। सपोज अगर कोई आ रहा है तो मम्मी का पानी ला रही है या सिस्टर पानी ला रही है किसी की, या कोई वाइफ पानी ला रही है, बट मेल आपको ऐसा करते हुए बहुत कम दिखेंगे। क्यों? बिकॉज दिस इज समथिंग जो बहुत ज़्यादा डीपली रूटेड है हमारी सोसाइटी के अंदर, तो इसके साथ डील करना बहुत ज़रूरी है। इंडिया में Gender Stereotypes के कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। वही फर्स्ट एग्जाम्पल, वुमेन को एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई वो होम मेकर्स हैं, घर संभालेंगी, घर का ध्यान रखेंगी, ठीक है। मेन को बोला जाता है कि आप तो भाई कमाओगे, अगर मेन नहीं कमाएगा तो कौन कमाएगा, है ना, तो अगर नहीं कमाया तो फिर तो काम ही नहीं चल सकता। तो ये हैं बहुत common Gender Stereotypes. This is three four fifth, sorry that was one two and this is three four fifth. Women, women को बोला जाता है कि आप बिल्कुल ऐसे बात नहीं करोगे, आपको बहुत अच्छे से रहना है, आपको बिल्कुल भी अपनी तरफ अटेंशन नहीं खींचनी है, you are suppose to be modest and everything. And women are suppose to be submissive, कि अगर पेरेंट है या मेल पार्टनर है तो आपको मेल पार्टनर की बातें माननी है, you need to be ready for them. So all these things are something which are very deeply rooted in our Indian culture और we can say in many other cultures, but इसको चेंज करना ज़रूरी है because there should be a balance. Gender Stereotyping से कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म हो जाती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, मेंटल हेल्थ पे फ़र्क पड़ता है जो पता भी नहीं चलता, मतलब इतना ज़्यादा है, इतने बड़े लेवल पर है।
एंड दूसरी चीज़ मेन के लिए बोला जाता है कि रो नहीं सकते भाई, आदमी रोते थोड़ी है, men are suppose to be very strong, they can not cry और ये सब चीज़ें। But you know at the end of the day ऐसा कुछ नहीं है, इस, इससे कोई मैस्कुलिनिटी, सॉरी, इससे कोई मैस्कुलिनिटी शो नहीं होती है। अगर कोई रो रहा है या कोई एग्रेशन दिखा रहा है, these are just emotions, तो anyone can display them. But अगर किसी ने उन पर कह दिया society ने कि तुम नहीं करोगे, कोई रोता है तो कहता है अरे तू कैसे लड़कियों की तरह रो रहा है, आप समझ रहे हो? एक थिंकिंग हो गई कि अगर कोई रो रहा है तो वो लड़की है, मतलब लड़कियों की तरह क्यों रो रहा है, क्यों भाई? इमोशंस कहीं भी किसी के भी शो हो सकते हैं and these thing need to be normalise. So all these things are the gender stereotypes in India. And हमें बहुत ज़्यादा as a you know budding generation आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि ऐसे Gender Stereotypes को डिसमेंटल कर दो, मतलब बिल्कुल भूल जाओ कि ख़त्म कर दो। Gender इक्वालिटी हमें you know we need to promote gender equality. एक ज़्यादा Inclusive society हमें बनाने की ज़रूरत है जहाँ पे इंडिविजुअल्स लिमिटेड नहीं है अपने Gender की वजह से, they are not limited by their gender, बल्कि वो बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं and they can do anything. Today आजकल लड़के लड़की में फ़र्क नहीं होना चाहिए, सब कुछ हर कोई अचीव कर रहा है, तो it it need to be you know जो ये बहुत टाइम से चला आ रही है थिंकिंग, इसको थोड़ा छोड़ने की ज़रूरत है। नाउ इसमें हम लोग पॉलिसीज़ बना सकते हैं वर्क लाइफ बैलेंस के लिए। ऑफिस में पॉलिसी होनी चाहिए। पहले ऐसा होता था कि सिर्फ मेल मेल कहीं जगह पे दिखते थे, फीमेल दिखती नहीं थी। फिर बहुत सारे लॉज आए जिससे फीमेल्स को एंट्री मिलने लग गई कि इतने परसेंट सीट फीमेल्स के लिए ही हैं, तो उसके बाद ये चेंजेस देखने लग गए। So creating policies and practices जो वर्क लाइफ बैलेंस को सपोर्ट करे सारे Gender के लिए। And as a female I am not saying कि फीमेल के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा भेदभाव मेल के साथ भी होता है जिसको बैलेंस करने की ज़रूरत है, ठीक है। Diverse representation of gender roles in media दिखाना चाहिए कि फीमेल अगर फीमेल भी ब्रेड विनर हो सकती है और मेल भी कुक कर सकते हैं, मेल घर पे रह के घर संभाल सकते हैं, फीमेल बाहर जाके अर्न कर सकती है। They these things need to be normalise. ये मीडिया में जब दिखना शो होगा ना, तब लोगों को लगेगा, they will start accepting such things, ठीक है। एंड इससे लोगों को, अ, you know challenge करने का मौका मिलेगा अपने खुद के एजम्पशन, क्योंकि मैंने बताया ना ये चीज़ें हमारी गलती नहीं है, हमने ये चीज़ें सुनी है, देखी है बचपन से, सो वो हमारे अंदर इतनी ज़्यादा डीपली रूटेड है कि हम उसको एकदम से नहीं निकाल सकते। But yes, with time we can change it, we can make small changes जिसकी वजह से थोड़ा सा बदलाव आए। So that was all about the gender stereotypes. And, uh, मैंने आपको मेल Gender Stereotypes समझा दिए, फीमेल Gender Stereotype समझा दिए, नेगेटिव इफेक्ट समझा दिया Gender Stereotyping का, इंडिया में जो Gender Stereotypes बहुत कॉमन है वो समझा दिए, सॉरी। एंड आप लोग क्या कर सकते हैं, नोट्स के लिए वेबसाइट पे जा सकते हैं, सारे नोट्स मिल जाएंगे B.ED M.Ed के। Prep with Harshita directly Google पे सर्च करेंगे, आपको आ जाएगी वेबसाइट। एंड बाकी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को अगर वीडियो में कुछ भी समझ में आया है। playlist पे आप जाके B.ED M.Ed और नेट की वीडियो देख सकते हैं, सारी वीडियोस मैं धीरे धीरे अपलोड कर रही हूँ, कुछ टाइम के बाद सारा कंटेंट अवेलेबल होगा। एंड टेलीग्राम चैनल आप सारी अपडेट्स के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी will see, will meet in the next class. Thank you so much.